अजी बाई सब्सक्राइब सारे नूं गुड मॉर्णिंग उमीदा तुसी ठीक ठाक होगे आप अपनी क्लास स्टार्ट करन जा रहे हैं बस एक मिनिट दा टाइम दो एक वरी सारे न जोड़ जान दो ठीक है तो बेसिकली अज थोड़ा या बच्चे मतलब भी कि आपनी क्लास स्टार्ट करन जा रहे हैं एक मिनिट दे विच विच एक वरी सारे बच्चा नूं आजान दो फिर आप अपनी क्लास शुरू कर दें यां बाला कंजस्टर हो एक तो हां जी करिए फिर शुरू मौनिंग मौनिंग आगे मेरी क्याल दे विच बच्चे लो जी अपनी क्लास टेविच टॉपक की कवर कर रहे सी ओं पॉर इंपोर्टेन्टली सुनों आप अपनी बीक प्रसेंट रहेंदा हैगा जिदे विच आपा रीडिंग स्केल पाल रहे हैं सी आज आपना टॉपिक दान हो जुगा और टॉपिक दान होन तो बाद जड़ी तोडी शीट मैं दनुग्रोप दे विच पाधूंगी देखो एक चीज ते आननार के मेरे कोड़े ग्रोप ज लेंगोईज देखो कॉमन शीट हुं दिया मैं थो नूँ वट्सएफ ग्रोप देविची पीडियाफ है जड़ी उसेंड कर दे करा मैंनों तोड़े ग्रोप पारे कोई इंफोमेशन नी हैगी बट एससे स्केल्स नूँ जड़ी है ओ नालदी नाल शीट जड़ी पड़े जीदि विच आपाने listening, speaking, reading ते writing नूँ कबर करनदी त्राइग कीती सी और आप जड़ा अपना skill start किता हुया सी that was reading reading दे विच आपा ने सब तो पहला type of readings पढ़या सी देखो जी reading skill आपा ने शुरू किता हुया सी ओधे चापा ने सब तो पहला type of reading पढ़या सी फिर इस तो बाद आपा ने कहलो के जिदे चापा ने type of reading दे विच आपा ने की किता सी के silent reading हुं दिया loud reading हुं डिया इंटेंसिव रिडिंग है एक स्टेंसिव रीडिंग है जिदे विच आपने एस समझन टी कोशिश किती कि किस तरीके देना चुछ पर्दें यां उच्छी बोल के पढ़दें आप दीप कंसेपट लिएंप लैंड वास्ते पढ़दें या जब यह यूटा सै पूरह व कॉंसेप्ट चली पढ़ दें तो साथी किडी रीडिंग है इंटेंसिव रीडिंग है जदो से उत्तों मेरा आइडिया पढ़ लें नहीं चलो ठीक है उनासी नौबल पढ़ रहे हैं का आणी पढ़ रहे हैं ख़बार पढ़ रहे हैं यहां सी पेसिकली सानु पता लाग जो ठीक है ख़बर है इननना सानु और एक डेटा पढ़न दी लोड़नी है गी तो किडी रीडिंग सेगी एक्स्टेंसिव रीडिंग सेगी एचीज़ आप आने कल प्रॉपर तरीके दिन अलकीती है एक स्वाल थोड़े पेपर चींपॉटेंट ली पुछा जान देगा कि अगला टापिक होगा ओऊगा अबाउट रीडिंग स्क्रेटरजी जडियां जदोसी पढ़ देया रीडिंग स्क्रेटरजी की हुँ दियाने असल देविच ना अज मैंनो थोड़े कमेंट थोड़ा जाज रूम देविच चेर्स बगएरा बाढ़ियां लगियां हूँ या अच्छा तुसी नमें स्टूडेंट हूँ चलो फिर मैं थो नुने एक नमबर दिन यहां त्यां देना एसस्ट यह बच्चे जड़े हैं ने उनना ने कि में एड हुना ग्रोप देविच तुसी राज एक नंबर लेखो ओ लड़की थोड़े ग्रोप दी एड में ना ओ ल प्रोप देविच एड कर लो नंबर जड़ा है गए गा उस लड़की था एवाला नंबर है 6280539100 दीपु नाम तो यह कुड़ी है गिया ता एवाला जड़ा बच्चा मैंनों क्या रहा है सी कि ना कैसी नमें स्टूडेंट यह नंबर है पाई एसस्टी ग्रोप देविच आड़ होन दा तो बेसिकली तुस्स ग्रोप देविच एड हो साकते हो हार बच्चे ने उस वाट्साप ग्रोप देविच एड होना है वेकास परसेनली मैं तुद एड़ा कोई नोच पाने ने कोई इन्फोमेशन देनी या कोई टाइम टेबल पैट्रन देना ता सारा थो उस ग्रोप देविच मिलूगा तो बैसिकली आपा रीडिंग स्ट्रेटर जी पढ़ रही हां जी दे विच बहुत इंपॉर्टन कोष्ण पुछा जानदा गा रीडिंग स्ट्रेटीज दे विच की पुछा जानदा है प्रिव्योंग की हुमदा है प्रेडिक्टिंग की स्केनिंग की इस वाल आकसर तोर ते एक्ग्जामीनर जिड़ा है गया है ओ थो नो-पेपर दे विच पूछ दैगा और कई बरी सानु आएं भी पूछ लेया जान दै कि कीडा साबस्किल रीडिंग दा कीडा साबस्किल राइटिंग दा, scanning कीदा सबसकेल ला, skimming कीदा सबसकेल ला इस तरीके दे स्वाल सानू पेपर देविच पुछे जान देने रीडिंग दिया, तो इस्टेटरजीज हेल्प की नूँ करन गिया, रीडिंग नूँ, जदो तुसी कुईक लर्निंग करनी या, और तो डे कॉंटेंट भी ते आंदे विच आजे, तो फिर तो नूँ रीडिंग स्टेटरजीज अपना ओनिया, पैंदिया ने, जी दे विच च सब तो पहली स्टेटरजीज जडी है, ओ हैगी है, अबाउट प्रीविउइंग, पहली स्टेटरजी की दे बारे है, प्रीविउउ करना, ठीक है जी, तो बेसिकली जापा गालक करिये, सिसकार लेना, पहला तो थोड़ा जा आइडिया ले लेना, पहला तो थोड़े जे हैडिंग देखके सानू पता लग जानदा हैगा, और फॉर एक्जम्पल, असी जदो अक्सर कोई काणिया पढ़ दे या, अक्सर कोई नोवल पढ़ दे या, अक्सर कोई स्टोरीज आपने इंग्लिश देविच एक चाप्टर भंदा सी गुलिवर्स ट्रैवल्स हाने ता मतलब वो देच कि या आपनू टाइटल देखके थोड़ा या पता लाग रहे हैं किसे बंदे दी ट्रैवलिंग बारे गाल हो रही है किसे बंदे ने कुछ जगाते ट्रैवल कीता उदे बारे गाल हो रही है जदो तुसी किसे भी तरीके दा हैडिंग देखके जदो तुसी किसे भी तरीके दा टाइटल देखके जदो तुसी किसे भी तरीके दा नेम देखके प्रीवियू कर लेने वे अच्छा एदे बारे या का नहीं हाना जदो आसी कोई स्टोरी बुक लें पढ़ना चाहिए इस रून साटली इंपॉर्टेंट है जा साटली इंट्रस्टिंग होगा तब असकी है है एडिंग देखके टाइटल देखके नेम देखके तुनू पहला तो पता लागे जान्द है प्रीवियू तुसी कर लेने हो एक की है रीडिंग स्टेटरजी है ठीक ह अच्छा ठीका मैं कर दीए ठीक है हाँ जी प्रीवियू करनता मतलब की एगा प्रीवियू करनता It means reviewing, reviewing titles, comma, it means reviewing titles, comma, subtitles, section headings, comma, subtitles, section headings, section headings. हाण कोशे भी heading title, subtitle, किसे नूँ भी देखके सानू, preview हो जाना, ठीक है जी, and photo caption, even though, कई भी फोटो caption देखके भी सानू, ठीक है, and photo caption, photo caption, उपर लेखे लो एथे, अगली definition जड़िये दिया होगी, ठीक है जी, and photo caption, to get a sense of the structure, to get a sense of the structure, to get a sense of the structure, सानू, सेंस मिल जान दिये, कि है की structure देविच, to get a sense of the structure, and content of a reading, and content of a reading, and content of a reading, done हो गया, preview करन दा मतलब की है, आँ परोचल में टेलो, इन विच्चना लिख लो, preview करन दा मतलब की है, review करना, titles, subtitles, section heading, photo captions, to get a sense of the structure, and content of a reading, कि reading the content की रहन बड़ा है, उदा सानू, preview मिल जान दा, idea मिल जान दा, with the help of titles, with the help of subtitles, with the help of section headings, कुछ भी लालो, ठीक है, जिमें के मैं तुम्हें दस्या सीगा, कि जमें सी गली वर्स ट्रैवल दी, example लेने है, सानू पता title तो कि किसे दे travel experience दी गल हो रही है, भी एक आनी दे विचे किसे दे travel experience वारे explain कीता जा रहे है, तब आस ओ की हैगा, preview करना, जित हुनू कदे भी examiner सुआल पुछ दे के preview की है, तो दा relation reading देना हुनुदा है, preview करके तुसी की दिच help लेने हो, reading दे विच help लेने हो, दूसरा point, दूसरी strategy जड़ी है गी यह दे च, predicting, predicting, हाँ जी, predicting की हुनुदा है, predict करना की हुनुदा, अपनी कहने predictions हो लाग जान दिगाने, मतलब किसे भी matter वारे pre-ideas होने, clue मिलने सानु, जो दो सानु clue मिलने शुरू हो जान देने, अच्छाएं होगा, गयाएं होगा, गयाएं होगा, उन देखो normally, अपना पहला में दार आन लेने होने होने हैं, कि आसी कोई Bollywood movie देखन जाने हैं, सानु पता कि Bollywood movie देविच की होने गा, भी आखर ते, एक्टर ते, एक्टर निया मिली जान देने, मतलब उनना दी लाब स्टोरी मिलके complete होई जान दी है, तो उत्ते फिर साथा mentally सानु clue की है, कि आहो जियां कहा नियां ए दासदिया ने, आहो जियां कहा नियां दी एंडिंग ए होन दिया, ओ प्लू जड़े हैगे ने, ओ कई बारी based on previous readings होन दिया ने, मतलब आसी पहलना कोई पांज फिल्मा देखियां, बॉली बुड़ दियां, जिदे विच एक्टर ते एक्टर ने मिल गे, लाब स्टोरी कम्प्लीट होगी, शेमी फिल्म दे विच भी आसी प्रेडिक्ट करन दी कोशिश करांगे, के आसी अग्गे जाके की देख सकते हैं, जा सानू अग्गे जाके की देखनो मिलूगा, जा फिर की हम देगा, जदो तुसी कई बारी कोई novel रीड कर रहे हो, जदो तुसी novel दे में डच पहुच जाने हो, जा novel दी स्टोरी कुश जेहे तरीके दिया, जीदा clue तुनू already है, clue कि में होगा, कि तुसी ओधे related कोई material पढ़ा होया, ओधे related का नहीं तुसी किसे तो सुनी होई है, ओधे related तुसी किसे film देविच कोई चीज देखी होई है, ता जदो तुसी based on some clues, पहला तो ही चीज जानू predict करन लग जाने हो, तो उनू असी की बोल दिने हो, predicting बोल दिने हो, ओधे च की help करदा, ओधे चा help होँदा भी सानू subject दी पहला तो knowledge हो, सानू किसे subject बारे पहला तो ही पता, फिर आसे उनू की कर देखी होई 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 ह अच्छा है तो हाई हो जही होँदा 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 है अच्छा हो जही श्वाल होँदा होँदा है, आसी भी predictions कर दें तुसी as a student भी prediction कर देंगे के अच्छा ही topLE ने इस तरीके दा सौवाल होँदा है, जिमें आपा पढ़या जिगा के पाइद ही दो ग्रीड़ी स्वाल प्रेडिक्शन दा मतलब सानू पहला कोई क्लू आ कोई प्रियोर नॉलेज जिदे बेस्ट यसी चीज़ा नूं गैसा उट का रहे हैं हां जी इमेजीनेशन फोल坑 बिलकोन अनुमान लगाले ना प्रेडेक्शन घर ले ने ऑठीकें हां जी गुड है जी उनापा प्रिडिक्टिंग ढपा डेफिडिक्टिंस लिखांगे फ्रिडिक्टिंग अपा जुद्यू डेटर नौस तुस सी मॉपी देओ पर लिख लराना हैjust means using prior knowledge of the subject it means using prior knowledge of the prior knowledge of the subject it means using prior knowledge of the subject matter and ideas subject matter and ideas and ideas subject matter the ideas as clues to get the meaning of as clues to close to get the clues to get the meaning of unknown words meaning of unknown words तियनतियनतियनतों अगे चलिये तो इधिच की हम देगासल के इधेच जडीवी knowledge अंथ डियुक्रेट्स अनुदेनरे घ्रडिक्षन गार्डिये नॉलेज बहुत सस्ते ही असी चीज़ानू की कर दिया प्रेडिक्ट कर दिया आगला पॉइंट बहुत इंपॉटेंट और पेपर दे विच थोड़े स्वाल भी पुछा गया है केड़ा पॉइंट है अबाउट स्केमिंग आगला जड़ी रीडिंग स्ट्रेटिजी है ओ केड़ी है स्केमिंग की हुंदा को एक सर्वे को एक सर्वे दा की मतलबा फुन तो अड़ा फर एक्जांपल तुसी ता त्यारी कार रहे हूं तुसी ता डीप पाड़ रहे हूं जड़े वच्चे टैट दी कोचिंग नहीं ला रही जड़े वच्चे टैट दी त्यारी नहीं कार रहे ओकी करनेंगे फिर ओकी करनेंगे ज़दो पेपर दी डेट आगी तो ननों ए होगा विशानों नोट्स देदो जी असी उत्तो तो तो आईडिया जा ले लेने आ विकी चीज जाने के में चीज जाने ता ओक केड़ी तीरी केनार रीड कर रहे ने ज़ा उन्ना दी रीडिंग स system लिखा है उदे बारी नहीं जान दे आसी सिर्फ की जान दे यां कि पाई ये गल की होगी किठे केड़ी कटना वाप पर गी मोदी की लेके आ रहा है असी अमरीका जा रहे हैं अन्वांटर टेक्स्ट केड़े होगे जड़े जास चीज़ नूब नो लिखे गई ने पर इन्फोमेशन है जड़ी उन्हा टेक्स्ट तो बिना भी थोनों पता लग जोगी तो जैसी पूरी ख़बर ना पढ़ांगे वेत्थे आए हुए है में हो ऐसी सी हैडिंग पढ़ लेने हैं ता हैडिंग की है साथा स्केमेंगा मतलब आसे की है एक जर्नल आईडिया लेना है ने चारड़ों को एक सरवे करना है और व्याव रीदिंग एक्ति अक्ति या जदो तसी बीड तक करना ना फुट्वडीं की हा फास्ट रीडिंग आदिग एक्तिविटि या उसी उत्तBER के चिजहा है सामझ लयने ओं कि अच्छा इसतरी17 सबॉस्त को विच्छ जेहुन सानु पेपर दे विच्छ एक स्वाल पुच्छा गया सी कंडीशन देखे के पाई जिड़ी स्केमेंग है बेसिकली जदो साथ दे पेपर दे विच्छ आसी पैसेज पढ़ देयां ते सानु पैसेज पढ़के एक्जामिनर एक एदिन दा है कि बेस्ट ऑन सकते पेरग्राफ टाइटल वाससे तुसी सारे पैरग्राफ नीज सेंट्री आइडिया लिफ आएण स gelecek मेंग अ प Watts केले 40 पिरवा फ्लीजा दो करोजा थैड़ियां सि shields लिक्षिप होगी तब संसरादर स्क्रिप भूजे जरस्किप बहुते दाएं स्केब यह पर मचिए पिर आन्सडर नंच से तो गेट मेन आइडिया तो गेट मेन आइडिया की कह रहे हैं वही चीज कह रहे हैं जो पहला कहीं एक कोई सर्वे हुंदे किसे टेक्स्ट दा मतलब इतिराजे कोई परग्राफ है कोई बोक क्छ भी कुछ भी एक आर्टिकल जड़ा तुसी पाढ रहे हूं ठीक है कोई सर्वे आफ टेक्स्ट टु गेट तुम इन आइडिया में आइडिया लें वास्ते सी की कर देयां स्किमि अन्वांट चंक्स जड़ें हम देने अन्वांटड डेटा जड़ा हम देगा उन्लेफ्ट आउट हो जाना अन्वांटड डेटा केडा हो गया जड़ा सानू चाहिदा नी मतलब जिदा सानू कोई लोड ही नहीं एग यसी उनुवाला डीप पढ़ने नहीं है फिर इट इस वरसरीडिंग एक्टिविटि यह लुए चिज हो चुखे इट एट ऐस और फास्ट डीडिंग एक्टिवीटि वरसरीडिंग एक्टिविटिए ऐस और हजिए यह तो तो जो दो सी पढ़ना तो डेफिनिटले सी तेज पढ़ांगे ठीक है इत इस आ फास्ट रीडिंग एक्टिविटी डन हो गया अगले चल दें आपँ डेट इस चैनिंग स्कैनिंग मतलब डीप कली कली चीज पढ़नी अपने पूरा स्कैन कर दो पूरा स्कैन दा मतलब की है कली कली चीज दा सानू पता होना चाहीदा डीप जा की आपढांगे किसे चीजँ हुरी है ठीक हैत इता मतलब की है हर एक चीज नो कलोजली एक्वानगें करना हर एक चीज नो क्लोजली मेनिटी तांके सानू डीटेइल्ड इंप्रुमेशन निकड़के बाहर आजे एदा मतलब की है scanning है एदा मतलब की है scanning है लिखो जी it means examining everything it means लेख लिया गरू मड़ा मड़ा लिखना बहुत जरूरी है it means examining everything closely and minutely it means examining everything everything closely closely and minutely closely the minute lead amatala in the body body need a shitty shitty her cheese he care that is getting detailed information god eva stay minutely to get to detailed information I little to get detailed information जे थो बेपर चेग्जामिनर स्वाल पुछदा है कि detailed information तो उन्हों कि में मिल दी है तो तोड़ा answer होगा scanning journal idea कि में मिल दा है तो तोड़ा answer होगा skimming skimming ठीक है तो इना दो मादे विचे फर्क बड़े जादे असान फर्क का ना कोई detail नहीं है गा बिल्कुल जी बिल्कुल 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 वेरी गुर्जड़ बचे answers खार रहे नहीं ठीक है हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल लो जी उमीदा थोनों scanning ते डिटेइल एक्स्प्राइशन पढ़नी है तो फिर डेफिरिटली स्कैनिंग की होगा कंपरेटिबली स्केमिंग दे श्लो ही होगा डन होगया जी आगले पॉइंटे चल दें इस अटिया रीडिंग स्केटरजी से यह एदिन आड़ा सी रीड कर दें प्रीवीव करना स्केमिंग करना फूओ स्केमिंग करना जो सी पढ़ रहे हैं जो सी किस टाइप भाड़े है आसी बहुत कुछ पढ़नें है इसिपर बोध ने आसी अपना सब्साथ है इकMusic flux क chut करना प्रिडिक्ट करना स्कैनिंग करना कि कि में असी चीज जानू चान्ट्रोल जा रीड कर दी हां जी उमीदा थोनुछ पता लागी हुनी है उस तो बाद एक डैफिनेशन लिखने थोड़ी जी केड़ी डैफिनेशन संथसाइजिंग की हुं दाएगा थोड़े पेपर दे जी जीट़टि पर देविज कोशन पुचय कहां सी संते से लिंग जीने संसिजिंग भी बोल देने संसे जंग जी संत साइजिंग एडा मतलब की हुंदा है काड़ आपस पैलिंग देख लिए सब्सक्राइब नगालते लिखते हुँ संथा साइजिंग संथा साइजिंग इप ले थी संथा साइजिंग की हुंदा है छूटी यह डैफिनीशन इस तो बाद फिर थे उनुपता ही लाग जोगा की ही गाल हो रही है it means putting together information it means it means putting together it means putting together together information putting together information sorry information you cut a put a gardener putting together information to highlight important points to highlight to highlight important points to highlight important points to highlight important points can highlight karna was the important points no and drawing the conclusion at your own and drawing conclusion drawing the conclusion at conclusion at your own at your own logic synthesizing key in that mother's our information to cut a gardener point highlight cardo important jade hageni for information aghi highlight hoaghi point upon highlighter करके नहीं आपकर देंगे तूसी बुक्रीड कार्व हो बुक देच विच तूसी questions कर दने ने जिमें आपशे अपने एक चाप्टर देता है चाप्टर दे एकसाइड exercise दिए exercise पच्च कोश्टर से टेने पचकोश्टर दे सिलूशन चैप्टर दे विच ने तपप पैंसल देना लाइंज ला लेंदे सी हाइलाइट कर देंदे सी के पाई आज इसानू पेपर देविचा सकते हैं जा आज स्वाल जड़ा बढ़या होए दा अंसर ए यह बस उन्हों सी की बोल दें संथसाइजिंग बोल दें हाइलाइट इंपोर्टेंट पॉइंट सेंड ड्र सेंथसाइजिंग बोल दें हाँ जको जी बहुत इंपोर्टेंट है हुझी डैफिनेशन साप वैस्ते भी कर दे रहांगे और इननों तुसी क्लास दे भी इंपोर्टेंट ली करना है नेक्स्ट पॉइंट अपना किया अगला टॉपिक अपना किया अबाउट राइटिंग राइटिंग स्किल दिगल कर दें आपना चौथा लास्ट स्किल पेंडिंग जड़ा है गयगा ओ है गया जी राइटिंग स्किल राइटिंग स्किल अच्छा थो नूँ ना मैं लगपग वाले ता नी लगपग पंजातो सथ स्वाल दोंगी पहले दो चैप्टर दे टेस्ट जिमें भी कर देऊ उएक अनदर आसपेक्ट है बट जदो थो नूँ आसी टेस्ट पाद नेया ता खास करके पैड़ा गौजी नूँ खुद तो साल्व करके देखना पहला तो जदो तो नूँ अंसर देख गया ना थोड़ी धिड़ी ठिंकिंग प्रोसेस है वो बिल्कुर भी कम नहीं करोगी ते तुसी पैड़ा गौजी ताहीं सिखोंगे जिए तुसी नूँ कम करना होंगे इदा कम करना इदा सोचना अलागलाग आसपेक्ट रखने बहुत जरूरी है पेपर ची स्वाल नहीं हाल होना जिसाटे आप्शन देख देखके करीगे सो ब जो तो आसी राइटिंग देगाल कर देया ना राइटिंग जड़ा है गएगा एदे बहुत इंपोर्टेंस हा इंपोर्टेंस के मिया एक तया क्या देन ने भी राइटिंग ना सब तो टाफ मेडियो बनने आ जाना है मतलब तुसी किसे पाशा नूँ बोल भी लेने हो उसी किसे पाशा देविच लिखिया हो है content रीड भी कर लें लें ना हो सागधा थोड़े चुप बहुत सारे बच्चान दी रीडिंग अच्छी हो इंगलिश देविच बहुत रीड़े कर लें ने होने हों content सोनके समझ लें थे हो थोड़ा मुटा अनसार देड़ा बोल ले रोल प्ले कर देगा लिखत जड़ी है कि ऑग बहुत इंपॉटेंट रोल प्ले कर दिया है सो इधी ग्रेट इंपॉटेंस है जिदे विच्छ लर्नर अपने मतलब ब्रेंस्ट्रॉम कर दा हाल थोड़े परिश वाल आया हो इस तरीके दा कोश्चन आगे वोद आंसर की होगा राइटिंग होगा ब्रेंस्टार्मिंग की हम दा आइडियास जनरेट करने मैं तोनों एक टापिक देदां कि तुसी ते लिखके लेके होना हना मैं तोनों कहता कि साधे पंजाब दे विच कोई भी कमुद्दा लालो साधे पंजाब दे विच बेरुजगारी दा मुद्दा आनेंप्लोइमंसी दा मुद्दा तो उसी ओते लेखके आउंगे जो तो तुसी ओते कुछ लिखोंगे ना ओ थोड़ी ब्रेंस्टार्मिंग तुसी आइडियास पुट्ट करोगी वी तुसी आवदे आड़े दोड़े देख देओं च विच एनेबलई अलेटल विच एनेबलग लिख लार्ने लेख देजाना थील विच इनेबल्ग लघ करऊई ठीक है यह नहीं आप्शन ता मिलन गेडिपी आप्शन में करोंगे आप्शन में लगे सिर्फ आंसर नहीं मिलने लाँ आंसर बात चों मिलनें ठीक है जो तुसी साल कर लिया हां जी एक टेज आसकेल विच अनेबल जिड़ा किक लर्न नूं अनेबल कर देटू ब्रेंस और तूंच ब्रेंस्ट्राम ठीक है सथी देरा है डीया साथ में यहां कि नहीं संडल सुस्ट पर मतलब करना हो पाकस तुरी और उसारा ब्रें स्टार्मिंग है लिख के राइन दुटि basically ठीक है हां जी कॉमा आइडियाज ब्रेंस्ट्राउम कॉमा आइडियाज आइडियाज लेके होने आइडियाज लेके होने आइडियाज जुन्रेट करने और गनाइज देम आइडियाज और गनाइज देम और गनाइज देम ड्राफ्ट एडिट एंड रिवाइज वोग ड्राफ्ट दा मतलब राइटिंग है अडिक्टिंग ना मतलब राइटिंग है ब्रेंस्टॉर्म दा मतलब राइटिंग है तिन्ने स्वाल थोड़े पेपरां दे विच पुछे गए ने अडिक्टिंग आणा स्वाल था थो नूँ पंजाब दे पीए स्टेट ची पुछे गया मेरे ख्याल दे विच अडिक्टिंग ड्राफ्टिंग ब्रेंस्टॉर्मिंग सारा की हुंद है राइटिंग ही हुंदी है जदो भी थो नुए किते आऊगा ता फिर तुसी उदा अंस अब्रोच जस एडवल पी आऊगा नै प्रोच ती हां अप्रोच जस्टु टीचिंग राइटिंग अप्रोच जस्टू कि एचेग राइटिंग मतलत तुसी मेंनु आके क्या दूं के जी सानु राइटिंग स्खा दूं मतल्व सानु इंगलिश दे विच ना राइट करन प्रॉब्लम हो दिया तो तुसी ऐसा टीचर पड़ते क्यों तुसी जवाक नूँ पाशा स्कूनी है पैड़ागोजी दा मतलब की है तुसी बच्चा नूँ जाके स्कूल लां दे विच इंग्लिश पढ़ा हो नहीं है ज़सी इंग्लिश पढ़ा हो नहीं है तो तुसी बच बच्चे नूँ राइटिंग्स के लिस खाओगे जदो तुसी बच्चे नूँ राइटिंग्स खाओगे तो उदे लिए की की अप्रोचस वोक करणगी उन्हां देसी गाल करांगे किडियां किडियां अप्रोचस ने सब तो पहला गाइड़ड राइटिंग हाँ जी सब्तो पहला केड़ी होगी गाइड़ राइटिंग गाइड़ राइटिंग केड़ी हुं दिया सब्तो पहले नों लिखा लगे अपा फिर थो नों सामझना सखा हो जुगा तोड़ा जा गाइड़ राइटिंग आप आफ राइटिंग इन वेच्टीरल परवाइड़ तस सितुएशन इन वेच्ती चर प्रवाइड़्स द लिकर न नयाड़ डेफिनिशन बाड़ी असान है 12 am के लिए ने अधा कि तुनों ग्रेजी पढ़नी हो खी ना लगए इन वेच्च टीचर प्रवाइड दा सिटूएशन इन विच्टीचर टीचर की प्रवाइड कर दा एक सिटूएशन प्रवाइड कर दा दस हूंगी एक्जांपल देके and helps the class to prepare it and helps the class to prepare it and helps the class to prepare it to get in this the teacher continuously provide feedback in this in this teacher in this mother in guided writing in this teacher continuously provides feedback it is a teacher kickeruga continuously feedback provide karuga comma direction feedback with Oga direction with Oga mother lucky me like an a key like an a key me like suck the you figure it in this teacher continuously provides a feedback whole guy direction whole guy and expansion and expansion of ideas to the learner and expansion of ideas expansion of ideas to the learner expansion of ideas to the learner low G very important guided writing that's why I see the teacher continuously a feedback with the teacher to the learner participate स्पेट करूगा आए नहीं हाएगा भी तोनों टॉपिक देता तो चलो जी लिखना शुरू कर दो एचीज कदे नहीं होगी टीचर कॉंटेज नहीं तोनों लिखन वास ते कोई ना कोई कोई हमट कुछें था सब्सक्राइब करें का सब्सक्राइब दॉपिट इए लिखना मतलू पता लागी तीचर राइध्या रएंगे सब्सक्राइब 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 जड़ा है कि नहीं स्टूडेंट टीचर जड़ा है इन लिख देने गाइड राइटेंग और इन इस टीचर इन देश राइटिंग इन देश टीचर पॉन्ट्रोल टू फ्री राइटिंग अगली प्रोच किडिए कंट्रोल्ड टू फ्री राइटिंग हां जी कंट्रोल्ड टू फ्री राइटिंग ना मतलब की हम दै एदा पहला पर लिख लिए फिर थो नू बता लाग जूगा लुर्णरs are first given sentence exercises लुर दिण सब्सक्राइब साथ. हांजी, to manipulate by changing questions to statement. by changing questions to statement. लेखलो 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 नाल दी नाल लेखलो पता लाग जू वैस था तुनू, होनो तुनू श्यार होना चाहिदा नाल नाल मेरे, हांजी, ठीक है, questions to statements, हो क्या, एदेच की हमदा है, controlled to free writing हों दिया, मतलब free writing ना, मतलब ता एया, सबतो पहला तो थोनू free writing ना पता होंगे, के free writing की हमदी है, free writing दे विछ हमदा teacher थोनू कुछ नहीं दाता हूं, गाइडर राइटिंग दे विछ ता teacher guide का रहा सी ना, के आएं लेकलो, इन्हों आएं लेकलो, मड़ाया आइडिया देता, मड़ाया बच्च नहीं दासता, free writing के दियंदे पहले इन्हों देखने, free writing दे टीचर थोनू कुछ नहीं दाता, पहला कोई exercise देती, then paragraph देता किनू copy करने, and manipulate करने by changing questions, उन्हों नॉर्मली नहीं आपका कर देंदे, देखोते हां देना, मैं थोनू कैदा, के she is, मैं थोनू कैदा, she is working hard, जा she is a hard working girl, कि मर्जी लिख लो, मैं थोनू कैदा, मैं थोनू guide कारना थोड़ा जागाना, मतलब, भी थोनू specifically control to freedom, मैं थोनू कैदा, जि मैं अपपा कैदा ना, भी थोड़ा continuous sentence हा, present continuous sentence हा, जो तुसी present continuous use करोंगे न, तो तुसी ahi, te she दे नाड, it दे नाड, की ला देना, is ला देना, जो तुसी दे लिखोंगे, we लिखोंगे, u लिखोंगे, तुसी R ला देना है, जो तुसी I लिखोंगे तुसी M ला देना है, बक्की सारा कुछ सेम आ, बक्की सारा कुछ सेम हा, वर्व दी पहली फार्म नाड की लगूगा, ING, फिर मत उनु कोंगे दे बेसस थे, तुसी होर सेंटेंस बना के लगे लेकियों नहीं, फिर तुसी बना सबस्ते टीचर ने दूनों समझा आता क्या है हम दे बस यह आयां कर लेने ठीक है जी बस एना की हो जूगा दन हो गया क्लियर हो गया सारे नों थोड़ा की है controlled to free writing की है third is free writing free writing दे विच की है free writing दे विच की है basically हां जी third is free writing what is free writing यह देखना टीचर थोनों कुछ नहीं दासदा बास थोनों topic देता केंदे बहुत पड़ा लिया बहुत दास्ता थोड़ी वारी परफॉर्म करन दी तो थोड़ी की है free writing ग्रैमर नहीं दासदा spelling नहीं दासदा कुछ नहीं दासदा सौरी grammar spelling नहीं सच फ्री writing नहीं दासदा है पहली कलता टीचर थोनों गाइड नहीं कर दासदा तुझी गल्टीचर पते की क्यांदा है तुसी ना कोई बाड़ा grammar spelling नहीं देना मतलब कोई थोनों बाड़ा आयना होवे भी grammar कि थे तुसी आइडियाज जन्रेट करके लेकिए फ्री राइटिंग ना मतलब किया बच्चे दा आइडिया की है विचार की है इस चीज नहीं लेकिए जी मैं आपपा पहला की नहीं कर दो किती सी इंप्लॉइमेंट सी दी ओधे जे थोनों टीचर बिना किसे हाल पुके दे कि फ्री राइटिंग करनी है मतलो जब ग्रैमर जा स्पैलिंग ओचीज तफ उधे तफ मैटरी नहीं कर दा मैटर कर दा थोड़ा आइडिया की है मैटर खाड़ा तुसी ओच्छा लिख की रही हो किड़ा बच्चा किड़ा आइडिया लेकिया है किड़ा तो राइट फ्रिली पना बिना किसे मुद्धे तू लिखो बस आसी थुटा विचार जानना चौने आ कि ऐसी थुटा इस पैल इंग देखना चौने हैं फ्रीली ऐन एन ईनी टॉपिक विधाउट वरेंग ऑन एनी टॉपिक आएनी टॉपिक विधाउट बश्ट वरेंग बिना किसे चक्कर दे, वरी दे, बिना किसे टैंचन दे, without worrying दा मतलब किसंदा है, बिना किसे इश चीज दी, वरी दे, about grammar and spelling, without worrying, about grammar and spelling, मतलब की हो गया, कि spelling दे, grammar दे, वरी होन तो, बिना, जड़ी writing की इती जान दी है, वो की है, free writing है, मतलब सानु आई नहीं मैटर करता भी यसी लिख्या कि मैं जाके मैं अपपा छाड़ देनी या एक दो चीज़ा आप एग्णोर कर सकते हैं बटा आपा बच्चे दा आईडी एग्णोर नहीं कर सकते हैं बच्चा लिख किना ज़्याद आफेक्टिवली रिख्या है ओनी इग राइटिंग जे थो नो कोई बच्चा कोई एग्जामिनर क्वेश्टन पुश्टा के पाई फीलिंग इनो फ्रीली लर्नर्स के डी राइटिंग नाल एक्सप्रेस कर सकता है मतलब अपनिया फीलिंग इनुकिसे चीज दो बच्चा देखके की सूच रही है उनों फ्रीली राइटिंग नड़ कर सकदा तरी राइटिंग नड़ कर सकता मतलब आप मेन आइडिया लेखना फ्रीली एक्स्प्रेस करना थिक है लेखला है पोइंट असफेला ओर टीन टो एक्स्प्रेस्ट दी आ डिए अस दिस ऐलाव top लरूर नर्च गु welche एक्स्प्रेस्ट their ideas yeah this allows the learners to express their ideas giving our feelings freely ideas little ideas thoughts comma feelings freely logic this is free writing in a definition to be joe shabda liqe jane de ne to see definitions inu kadhe igin or ni karongi ayin like ke ke likhya hoya te sa anu patah jadhiyaan bhi definition to anu bada ke dasiyaan jane jane raje o basically ki ne o basically questions he ne onna de basically question ship eh hoye hun de ne taan karke to anu ho definition lakai ya diya mein baadu te lakhoan di nima unna ki lakhoan ni ji da suwaal humda thikai meinu patah evi angrezi cha apne hat taan ga hun de ne ta pa baada japan na pagi unna ki kar lagi jenna ka sahab sr chal luga kam thikai ji so ee chiz thudhi ki hai writing hai unna panu kai veri puchhla janda hai character sticks of good writing bas last shoot to the topic character sticks of good writing hai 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 nana jio si ea a technician musti ssp person te chana miei ga tempi ndola usk नाल तान लाई जान दिया को कि इन फ्यूचर थोड़े लिए लिए कुलास रिकॉडड़ रहोगी तब इन्हों उत्थे आके केड़ा पेंदा विश्री कल भी मैं दो वरी मैसस कीता जड़े बच्चे आपते आए बैठे सी के यूट्यूब ते आजो उत्थे तुसी कमेंट् किते ने बेस इंडियन जोग्रफी दा उधें सी की उसका रहा हूं ता फिर तुसी आज यूट्यूब ते याद नाड़ा हूना है ठीक है रोटी पाणी नाल बना लेकरो कुछ चकर लिगा लिए जी हां जी लेट केंदे भी करेक्टरस्टिक्स आफ गुड राइटिंग मतले जुदा सी अच्छा सुना लेख देयां उधे की की करेक्टरस्टिक्स हो साकत दिंगा ने एनू चीज नू तेया अननार सूनना है सब तो पहली गल सब तो पहला पॉयंट एक तो कोई बरी स्वाल आ जांनाब विस्टे नॉर्मली चीजा है लेटर स्टाइल ड़ यूनिफॉर्मिटी लेटर स्टाइल ड़ यूनिफॉर्मिटी इदे मतलम दसी जाओंगी तुसी सर्फ यडिंग लिखी जाने ने हां जी letter style and uniformity एदिछ की हुंदा सबतो पहला था मतलब भी जड़ा भी असी letter लेखांगे slant जब vertical form दे विचे लेखांगे vertical form समझ देऊ vertical form समझ देऊ vertical form समझ देऊ जब मैं बोड़ते लेखना शुरू कार दियां मौत तो लेके इदर मूं जानी है आएं जानी है ने वर्टिकल थोड़े कॉपी दिया लाइना था ही वर्टिकल बढ़ाएं जानी है ने आएं नी बढ़ाएं जानी है राइटिंग जड़ा सी कारदें कुछ टेक्स्ट लेख देया that text should be in vertical form this is very very important horizontal मतलब की हो गया आएं लागे जानी होगा लेटर स्टाइल नी होगा तसाट इस स्वाल दा ज्वाब होगा वर्टिकल लाइना लिखांगे आएं नूँ ठीक है हाँ जी उस्तों बाद सेकेंड लिजिबिलिटी सेकेंड करेक्टरिस्टिक की होनी चाहिए लिजिबिलिटी लिजिबिलिटी की या बस एता थोड़े शाब्द तो नूँकर रिफ लिजिबिलिटी दा मतलव की है इजी टू रीड इजी टू रीड जे तुसी गंदा लिखूंगे पहले तो बंदे नूँ पते नी लगना भी लिख्या की है जे पता नी लगना सामझता बाद दी गाला है इजी ली रीडेबल होन इजी टू रीड जा इजी ली रीडेबल थो नूँ पूछ लैंदें या फोजी स्वाल, एंगे मतलब easily readable वास्ते सी की करांगे, correctly ते neatly लिखांगे, किसे भी तरीके दे, text नू, correctly अते neatly सही ते साफ लिखना साजी Father, लिखना लेजिबिलिटी लेटर स्टाइल करनी हैं यूनिफर्मिटी मतलब वर्टिकल स्टाइल है यह फालो करांगी स्पेसिंग जो तो सी लिखांग तोड़ी स्पेसिंग चाहिए खेसिंग समझल हजया नाम लेखरी आपना नाम लेखरी आं इस पीसिंग नाम करिया फिर माहन जल्ड़ को आर टे-चाहिए डिख से हो च्ति-फंग यह निजयर नाएं आलबस अलफवेट ने इस पास linear के मचारथ देने था मतलब शunta मतलब ना बाड़ा बड़ा ना बड़ा शोटा मोड़ेट होना चाहिए एक एक अच्छे प्रपोर्शन ते लिख्या होना चाहिए ठीक है कोई शक्षंका शेती आजो फिर में अगली अगली अगलास ता टाइम है ठीक है जी कोई शक्षंका था दस्तों अपी इस्टेट को दूंगो ना पता निया रहा है जिदे मेनों बहुंत बानने सद्द है मां जरूर दस्तों समझ आया एवरिबड़ी शेती कमेंट सेक्शन द काल ना दिप्पू काल नों छुट्टी है भई काल नों सारे नों छुट्टी है